देश को आज नया संसद भवन मिल गया प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने सत्ता हस्तांतरण के प्रतीक सेंगोल को नय संसद भवन में स्थापित किया पीएम मोदी ने संसद भवन में खड़े होकर कहा कि अगले 25 साल में भारत को विक्सित राष्ट्र बनाना है पीएम मोदी ने कहा कि आज नय संसद भवन को देखकर हर भारती एक गौरव से भरा हुआ है लोग सभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रिय पक्षी मोर पर आधारित है तो वहीं राज्य सभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रिय फूल कमल पर आधारित है संसत के प्रांगण में राश्ट्रिय वरक्ष बर्गत भी लगा हुआ है लेकिन नए संसत भवन की एक तस्वीर जबरदस्त वाइरल हो रही है इस तस्वीर की जबरदस्त चर्चा चल रही है बताया जा रहो है कि नए संसद भवन में अखंड भारत का एक नक्षा भी लगा हुआ है सोशल मीडिया पर अखंड भारत के इस नक्षे की जबरदस्त चर्चा है अखंड भारत के इस नक्षे को देख कई देश अब परेशान ज़रूर होंगे पाकिस्तान में तो भारत की नई संसद में लगे इस अखंड भारत के नक्षे की चर्चा होनी तय है बीजेपी नेता कपिल मिश्रा ने भी इस पर एक ट्वीट किया है कपिल मिश्रा ने लिखा कि हिंदू संस्कृती का जगत में आज फिर सम्मान हो पुरातन राष्ट्र का फिर से नया निर्मान हो नई संसद में अखंड भारत का मानचित्र लगा है अखंड भारत की ये तस्वीर शेयर करते हुए एक सोशल मीडिया यूजर ने पूर्व प्रधान मंतरी अटल बिहारी वाजपई की कवीता की दो पंक्तियां लिख दी इस कवीता में पूर्व प्रधान मंतरी अटल बिहारी वाजपई ने लिखा था कि दिन दूर नहीं खंडित भारत को पुन्हे अखंड बनाएंगे गिलगित से गारोपरवत तक आजादी का पर्व मनाएंगे वैसे आपको बता दे कि अखंड भारत के मांचित्र के अलावा एक और तस्वीर की सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है ये तस्वीर है वीर सावरकर की आपको बता दे कि वीर सावरकर की 140 वी जयंती के दिन ही नए संसद भवन का उधगाटन किया गया है ये दोनों तस्वीरे आज विपक्षी पार्टियों और पीम मोदी का विरोध करने वालों को चैन से बैठने नहीं देंगी चलिए जाते जाते आपको पूर्व प्रधानमंत्री अटल विहरी वाजवपई जी की आवाज में उस कवीता की ये दो पंक्तियां सुनवा देते हैं हुआ हुआ